HARYANA यूट्यूब चैनल की ओर से सभी साथियों को नमस्कार। क्लास नाइन्थ का जो इलेवेंथ चैप्टर हमारा स्टार्ट किया हुआ है उसमें हमने दो वीडियो बनाई। पहली वीडियो में वर्क के ऊपर और उससे संबंधित न्यूमेरिकल सम को अध्ययन किया। उसके बाद हमने एनर्जी, एनर्जी की डेफिनेशन दी और एनर्जी की दोनों डेरिवेशन जैसे kinetic energy is equal to half M V square को प्रूव किया डेरिवेशन से, और सेकंड के अंदर पोटेंशियल एनर्जी जो एम जी एच होती स्थितिज ऊर्जा, उसके ऊपर हमने न्यूमेरिकल किए लास्ट वीडियो के अंदर। एक बार फिर से आज जो लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का, वर्क एनर्जी एंड पावर को शामिल करते हुए हम अध्ययन करेंगे, स्टार्ट करेंगे वर्क एनर्जी एंड पावर। आज इसलिए पावर को भी साथ में किया है, जिसको डिटेल से आप टेंथ क्लास में पढ़ेंगे। पावर क्वेश्चन है, what is power, what is power. यहाँ लिखेंगे क्वेश्चन है answer, rate of doing work, doing work is called power, जिसको डिनोट करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, it is denoted by, it is denoted by P. और पी को लिखने के लिए हम वर्क डन क्या होता है, डब्लू, और जहां रेट वर्ड आता है time. P is equal to W by T. W को किस में मापते हैं, जूल्स के अंदर, और टाइम की स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है, second. P is equal to joule per second, ठीक है, जूल पर सेकंड। जैसे मान लो दो बॉयज है और वो एक ट्री पे या हाइट पे क्लाइंब अप कर रहे हैं, एक चढ़ रहे हैं, एक तो मान लो 400 न्यूटन बल लगाता है और दूसरा <clears throat> उससे कम न्यूटन बल लगाता है, और एक 20 सेकंड में चढ़ता है, मान लो दूसरा 30 सेकंड में। तो हम क्या देखेंगे भाई, जो जल्दी चढ़ता है उसकी पावर ज़्यादा है और जो ज़्यादा टाइम में चढ़ता है उसकी पावर कम है। इसके बेस पे हम जैसे इसकी इकाई क्या है, वाट है, किसके सम्मान में, honour of the James Watt के नाम पे जिसने इसकी खोज की थी, तो ये यूनिट है इसकी जेम्स वाट के नाम से हम अध्ययन करेंगे। इसके ऊपर कुछ एग्जाम्पल है जिनको अभी सोल्व करते हैं, जिनको अभी सोल्व। एग्जाम्पल 11.7 देखो, जो पावर पे बेस है, two girls each of weight 400 newton, दो लड़कियां हैं जिसका प्रत्येक का वेट जो भार है वो कितना है, 400 न्यूटन।
क्लाइंब अप ए रोप, एक रस्सी पर चढ़ती है, through a height of 8 metre, 8 metre ऊंची कोई रस्सी है उसके ऊपर चढ़ती है दोनों लड़कियां। That girl name A and other B, एक का नाम ए गर्ल है, दूसरी का बी है। गर्ल्स ए टेक 20 सेकंड, जो ए लड़की है वो चढ़ने में 20 सेकंड लेती है और दूसरी गर्ल्स है जो चढ़ने में 50 सेकंड लेती है। What is the power expended by each girl, प्रत्येक गर्ल के द्वारा कितनी अक्षमता या पावर यूज होगी, ये देखते हैं सॉल्यूशन। यहाँ लिखेंगे power used by girl A. पहले क्या है, weight of girl A is equal to 400 newton. Height कितनी दी गई है, हाइट एच कितनी है, 8 मीटर। पावर निकालने के लिए हमें क्या पता है, work done by T. Work done कितना किया इन्होंने भाई, जो क्लाइंब अप की वहां पर क्या लगा, एक फोर्स लगा एम जी, ठीक है, एच बाई टी, ये वर्क है M G H. M G H क्या है, वर्क। एम जी कितना है, 400 न्यूटन, और हाइट कितनी है, 8। टाइम कितना लिया ए ने, 20 सेकंड। इसको इससे काटेंगे और टू फोर जा एट, वन सिक्सटी वाट। कितना निकल के आया, ए की जो पावर है वो कितनी निकल के आई, 160 वाट। क्यों? क्योंकि जो इसका वेट है या वर्क डन है, एम जी एच एक तरह से वर्क करेगी, चढ़ने के लिए वो क्या करेगी, एनर्जी लगाएगी, जो कि क्या है, एम जी एच। और पावर बी में power used by the girl B, B के द्वारा मैं यहाँ लिखता हूँ जो weight of, weight of girl B is equal to 400 newton. यहाँ पर हाइट भी क्या है, सेम है, H is equal to 8 metre. Power निकालने के लिए डब्ल्यू बाई टी, डब्ल्यू क्या है, एम जी एच, और टी कितना है यहाँ पर टाइम, इसमें टाइम, अ, यहाँ था 20 सेकंड और यहाँ पर जो टाइम है, टाइम 50 सेकंड, कितना है, 50 सेकंड। तो निकालो M G H, 400 M G H कितना है, 8, एम जी कितना है 400, एच कितना है 8 और टाइम कितना है 50 सेकंड। जीरो से जीरो काटो, फाइव एट टाइम जाएगा, एट इंटू एट एट जा सिक्सटी फोर वाट। तो यहाँ लिखेंगे पावर ऑफ है ए गर्ल या girl A, power of girl A is equal to 160 watt और power of girl B is equal to 64 watt. जो कम समय लेगी उसकी पावर ज़्यादा है और जो ज़्यादा समय लेगी उसकी पावर क्या है, कम है। तो इस नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं इसके अंदर। नेक्स्ट एग्जांपल देखो 11.8, a boy of mass 50 kilogram, एक लड़का है जिसका द्रव्यमान कितना है 50 kilogram, runs up a staircase of 45 steps in 9 seconds. एक लड़का है वो दौड़ता आता है और 45 कदम 9 सेकंड में चढ़ता है। If the height of each step is 45 centimetre, find the power taken G is equal to 10 metre per second square. तो सबसे पहले हम इसका क्या निकालेंगे, वेट निकालेंगे। Weight of the boy, boy weight क्या होता है, एफ इज इक्वल टू या W is equal to M G, M G, M क्या है, मास है, कितना है 50 और जी का मान कितना है 10, तो ये कितना है 500 न्यूटन। कितना निकल के आया 500 न्यूटन। हाइट निकालने के लिए क्या करेंगे, हाइट ऑफ दी स्टेयर्स, यानी 45 स्टेप्स है। कितने स्टेप्स हैं, 45 स्टेप्स है और प्रत्येक स्टेप की जो हाइट है 15 सेंटीमीटर, इसको मीटर में कन्वर्ट कर लो, 15 बाई हंड्रेड, 15 बाई हंड्रेड, 5 से काटेंगे 3 टाइम और 20, यहाँ 5 टाइम 5 9 जा और 5 4 जा, तो ये 27 बाई 4 बन गया। यहाँ पर 6 टाइम इसको काटेंगे, 6 पॉइंट यहाँ पर 3 7 28 पे जाएगा, फिर 20 4 पंजे बीस, six point seven five metre आ गया। कितना आ गया, six point seven five metre convert हुआ। पावर निकालने के लिए हमें क्या नि-, फार्मूला होता है, M G यानी पी, ये तो वर्क डन है, P is equal to W by T, यानी कि एक तरह से एच है और बाई में टाइम टेकन। एम जी कितना आया था हमारा 500 न्यूटन, और हाइट कितनी निकल के आई 6.75 मीटर, और टाइम कितना लगा था 9 सेकंड। इसको सोल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, 500 और मल्टीप्लाई इसके नाम का 100 बाई में 675 इंटू नाइन, इसको 5 से 20 टाइम और इसको कितने पे फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा और वन थर्टी फाइव, फिर 5 से 100 और फिर ये जाएगा पाँच तीन, पाँच दूनी दस, तीन सताईस, और ये लगभग आपका 2000 बाई में ट्वेंटी सेवन इंटू नाइन। इसको जब सोल्व करेंगे हम कैलकुलेट करते हैं, इसको सोल्व कर सॉरी उसको उस तरीके से नहीं हम कैलकुलेट करते, सीधा ही जब हम 500 को 6.75 जो हाइट निकाली उसको करेंगे, ये 3375 को डिवाइड करेंगे 9 से, तो ये निकल के आता है नौ तीय सताईस और यहाँ छः नौ छिका चौवन, नौ सत्ते तिरसठ चार और नौ पाँच पैंतालीस। यहीं से सही निकल के आता है इसका आंसर। जो पावर यूज्ड होगी किसके द्वारा, बॉय के द्वारा, वो 375 वाट होगी। अब कॉमर्शियल यूनिट पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, कॉमर्शियल यूनिट ऑफ पावर। हम इसको इस तरीके से भी निकाल सकते हैं भाई, जब इसके नाम का हम वो करेंगे, इसको 675 से 50,000 भाग में नौ सौ, पाँच सौ गुणा छः सौ पचहत्तर बाई नौ सौ करेंगे तो ये तब भी कितना आता है, दो जीरो से दो जीरो। इसको इससे करेंगे तो ये कितना बनता है, तैंतीस सौ समथिंग या सैंतीस सौ, और 9 से काटेंगे इसको, जैसे 9 से काटें, नौ सात तिरसठ चार पचहत्तर की और पाँच की गुणा करेंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और thirty three seven five watt निकल के आएगा। कॉमर्शियल यूनिट पढ़ेंगे इसकी, क्या पढ़ेंगे, कॉमर्शियल यूनिट ऑफ पावर। जैसे हमारे घरों में बड़े अपरेटस चलते हैं तो स्मॉल यूनिट क्या है, वाट है, और बिगर यूनिट क्या है, किलो वाट। आपको पता है 1 किलो वाट में कितने वाट होते हैं, 1000 वाट।
आपसे पूछा जाएगा what is one kilowatt hour. यदि if a power of apparatus या ए, कोई एक किलोवाट का उपकरण एक घंटे तक चलाया जाता है, वन किलोवाट हावर वो किसके इक्वल होता है? यूनिट्स के। और यूनिट्स के कारण ही हमारा घरों में बिल आता है, रीडिंग आती है। तो इसको क्या बदल सकते हैं हम? एक किलोवाट में कितने? एक हज़ार वाट, और एक घंटे में three six double zero second. तो ये कितना बनेगा? थर्टी सिक्स के आगे पाँच जीरो, दो चार पाँच, ये क्या बना? Joule second, joule per second. और ऐसे लिखोगे तो जूल पर सेकंड एक ही बात है, यहाँ माइनस नहीं लगाएंगे, नीचे लिखेंगे तो जूल पर सेकंड। तो इसको उसमें बदलने के लिए थ्री पॉइंट सिक्स मल्टीप्लाई कितनी बन जाएगी? टेन की पावर सिक्स जूल्स। आपसे पूछा जाएगा भाई कोई अपरेटस है, जैसे मैं अभी एक एग्जांपल कराऊंगा, बिगर यूनिट है, कॉमर्शियल यूनिट है, जो बड़े-बड़े कारखानों में या घरों में जब हम बड़े उपकरण चलाते हैं, जैसे चारा काटने वाला या आटा पिसाई का काम करते हैं, तो वो यूनिट एचपी में होती है। जैसे, अ, उनकी पावर किस में होती है? One H P, one horse power is equal to सात सौ चालीस वाट। जैसे दो एचपी की मोटर है तो इसको दो से गुणा करेंगे, वो चौदह सौ बानवे वाट बनेगी, जिसको लगभग हम डेढ़ किलो वाट लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? डेढ़ किलो वाट यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल 11.9 करेंगे, an electric bulb of 60 watt is use for 6 hour per day, यानी कि 60 वाट का बल्ब है, हर रोज 6 घंटे जलाया जाता है। Calculate units of energy, units of energy by the bulb in one day by the bulb. एक दिन में उसके द्वारा कितनी यूनिट्स यूज की जाएगी। पावर देखो कितनी, 60 वाट, जिसको किलो वाट में बदलने के लिए हम क्या करें, कन्वर्ट इनटू, इसको कितने से भाग दे देंगे, 1000 से, वन जीरो, तो ये zero point zero six kilo watt बन गया। टाइम सिक्स आवर्स, आवर्स कह लो, सिक्स आवर्स। तो एनर्जी यूज करने के लिए हम क्या करेंगे, E is equal to P into T. P कितनी है, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स, टाइम कितना, सिक्स आवर्स, तो यहाँ पर कितना बनेगा, zero point three six units, या इसको हम क्या कह सकते हैं, किलोवाट आवर्स। क्या बन सकता है ये, किलोवाट आवर्स और zero point three six hours, sorry units, क्या है, यूनिट्स।
एक दिन में उस बल्ब के द्वारा 0.36 यूनिट्स कंज्यूम होगी। उम्मीद थैंक्स फॉर वॉचिंग। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। जय हिंद, जय HARYANA.